हेलो प्रेंट्स वेलकम तो माई चैनल आज यह वाला डिजाइन हम आपको बना के दिखाएंगे बहुत ही सुन्दर डिजाइन है यह देखिए बड़ी आसानी से आप इसे बना सकते तो इसके लिए मैंने फोर प्लाई उन यूज की ग्यारा नमबर क्रोशिया है स्टेप करेंगे चर्कल बना लेना है और अब हमें नाइन चेन लेनी है टू थ्री नाइन चेन वन टू थ्री इस तरह से तीन दागाल लेने हैं और एक ही है तो जब फोर टाइम डबल क्रोशिया है यहां पर बनेगा तीन चेन वन टू थ्री पोर टाइम डबल क्रोशिया के लिए दागा इस तरह से इसके हमें बारा पार्ट करने हैं दो होगे इसी तरह से दस और करने हैं दो होगे इस तरह से बारा पार्ट इसके करने हैं अब इसे हमें यहां पर काउंट कर रखा है मैंने वन टू थ्री थार्ड वाली चेंट करने हैं लेकर डाल देना है एक श्लिप स्टिच यहां पर आब 18 चेंट लेनी है ये वाला छोड़ देंगे, इसमें बन देंगे फिर रेटिंग चेन लेनी, 1, 2, 3, 4, 5, 6 इस तरह ये 6 पार्ट कर लेंगे इसके, इस तरह इसे 6 पार्ट करने हैं, अब हम इसे यहां पर जोड़ लेंगे इस तरह इसे जोड़ लेना है, 1, 2, 2 चेन और जो ये चेन लिए हैं, इन में डालके हमें बना लेना है ये 1, 2, 3, 3, 4 भस ठाटक लेंगे, इस तरह ये 5 पार्ट करोश लेना हैं आट है, इन में जोड़ लेना है, चेन लिए ए वह निए छेनल को लेंगे एक, दो, तीन और ये चार, इस तरह चार डबल क्रोशी हो गए, टिर्पल क्रोशी का दगा, नेक्स्ट में दो टिर्पल क्रोशी बनाएंगे, सेम चेंड में, फिर नेक्स्ट में भी दो टिर्पल क्रोशी हो, इस तरह टोटल आठ टिर्पल क्रोशी बनाएंगे, चार हो गए, पाँच, सेम चेंड में दो टिर्पल क्रोशी, छे हो गए, और ये, दो और बनाने लेंगे, तो टोटल आठ हो जाएंगे, इस तरह से आठ टिर्पल क्रोशी हो, अभी फिर से डबल क्रोशी बनाएंगे, चार डबल क्रोशी हो, प्रिपल क्रोशी के बाद फिर सेम मुशी तरह से बना लेंगे, एक पैट्रिल की तरह से बनाएंगे, तो टिर्पल क्रोशी हो, तरह से डबल क्रोशी के दगर, हाप डबल क्रोशी बनाना है, यह चार हो गए, पांच हो गए, तो हमें चार तक ही बनाना है, तो यह देखिए, चार हो गए, तो चारों को एक साथ निकाल लेंगे, इस तरह से, फिर से बनाना शुरू कर लेंगे, दूसरी साइड का, सेम इसी तरह से बनाने, एक हाफ डबल क्रोशी यह, दो हाफ डबल क्रोशी दूसरी साइड का, इस तरह से चार दाग्य हो जाने चाहिए, निकाल लिए इस तरह से एक साथ, सेम इसी तरह से चाहर डबल क्रोशी है, फिर आठ टिर्पल क्रोशी है, इसी की तरह बना लेंगे, यह वाला जो हमने बना के तियार किया है, सेम पूरे में, इस तरह से यह वाइट कलर में तियार कर लेना है, अब कलर चेंज कर रहे हैं, कहीं से भी कर सकते हैं, स्टार्टीं, यहां से, यहां से, और इस तरह से भी कर सकते हैं, यहां से, मैं इसको थोड़ा इस तरह से करूँगे, 18 चेन ही लेनी है, 18 chain हो गई, अब इसको हमें इधर से लेना है उपर से और इसमें डाल देना है, इसके उपर से देखिए तो यह देखिए, इस तरह से वाइड कलर से हमें बना के तियार कर लेना है, डिजाइन यह इस तरह का जाएगा, इसके 6 पार्ट हो गए है, अब हमें कलर चेंज करना है, तो यह में ओरेंज कलर यूज करूंगी, अब इसमें, तो यह कहीं से स्टार्ट कर सकते हैं, जो बोक्स हमने छोड़ा हुआ है उसमें 18 चेन लेनी 18 चेन लेके और इसके अंदर से निकालना है बाक्य की उन भी हमें निकालनी है तो हम थोड़ी कम कर लेंगे इसे तो यह देखे कम करके रेश के बीच में से निकाल लेंगे इस तरह से धगगा भी इधर आ जाना चाहिए और यहां पर इस वाले में बांध लेंगे तो अभी इसको हम यहां पर इसमें बांध लेंगे इस तरह से सिंगल क्रोश यह से फिरेटिंगे में बांध लेंगे इस तरह से इसमें बांध लेंगे लेंगे इस तरह से लेके और यहाँ पर सिंगल क्रोशिय से बांद लेगे इसी तरह से कंटेनिव पूरे में बना लेते हैं फिर सेम यह इस वाला डिजाइन हमें डबल क्रोशिय में बनाना है देखिए इस तरह से पूरे में बना लिया है मैंने यह बना के डाल लेना है अभी सेम ये वाला डिजाइन बनाएंगे इसमें भी टबल करूज ये का यही से स्वरू कर लेंगे एक, दो जेन इसी तरह ऐसे continue बनाना है चार होगे, इस तरह निकाल लेना है एक चेन और चार डबल करूज ये continue एक दो तीन चार इस तरह से ये होगे, चार डबल करूज ये इसको थोड़ा और इदर कर लेंगे और अब आठ टिपल करूज ये बनाने हैं count करके बनाएंगे जिससे डिजाइन बरबर आएगा दोनों में वाइट में भी और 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 इंज में भी टिपल करूज ये इस तरह से एक चैन में दो टिपल करूज ये एक चैन में दो टिपल करूज ये चैन होगे दो और बना लेंगे सेम चैन में टिपल करूज ये और अब फिर चार डबल करूज ये बनाने continue अब ऐसे कर सकते हैं या तो इसको इसको इधर ले लेंगे इधर से बना लेंगे दो डबल करूज ये तीन चार पूरव हमें हाफ डबल करूज ही बनाने हैं वन टू और ये इसमें बनाएंगे लास्ट में थ्री एक साथ निकालेंगे एक चेन लेंगे अब दूसरी साइड वाले में बनाना शुरू कर लेंगे पहली चेन से शुरू कर लेना है एक दो तीन और यसा निकाल लेना है चैन फिर यह डबल करूज ही इसा थरह से ट catalog बना के तीयर कर लेना है यह देखिए इस तरह से अजाएगा continue बना लेंगे तो यह देखिए फ्रेंट्स इस तरह से फ्लार या पैटर्न हमारा बनके तियार है बहुत ही सुन्दर लग रहा है यह देखिए बढ़ी आसानी से बन गया है इस तरह से आप और भी बना के इसे केबल में बना सकते या ठाल पोस्ट बना सकते और डिजाइन बना के और जोड के अपस में और या फिर यह कोश्टर के रूप में यूज कर सकते बहुत ही सुन्दर डिजाइन है इस तरह से आप बहुत आसानी से इसे बना भी सकते हैं